आगरा के एक सरकारी स्कूल में बिजली कनेक्शन काटने का मामला सामने आया है जहां सरकार से बिजली का अनुदान ना मिलने के कारण इस्कूल का बिजली बिल नहीं भरा गया जिसको लेकर विद्ध विभाग ने बिजली कनेक्शन ही काट दिया इतना ही नहीं एंसी वैदेक इंटर कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों का गर्मी से बुरा हाल है वही स्कूल के प्रिंसिपल ने बताया कि बिजली का बिल चालीस हजार का है जिसकी सूशना डि आई ओएस और अन्य शिक्षा अधिकारियों को भी दी गई है लेकिन अभी तक समस्य का कोई समधान नहीं हो पाया है साशन ने ऐसा कुछ भी नहीं किया कि बिजलीवल जमा के जा है दूसरा जितने भी विद्ध्याले हैं सभी मैं इलेक्ट्रिक कनेक्शन कोमर्शल है तो उस लिहाज से भी यहां पर रेट ओफ एलेक्ट्रिक यूनिट्स हैं वो भी हायर रहती है सब्सक्राइब कर दो पर दो तो चलो बहार भी चले जाते हैं विद्धि बच्चों को बेटना होता है उनकी लिए ज्यादा है हमें लगता है कि बच्चे जादा परिशाद होना है